जो उसके ऊपर हमला करने लगती है। वो जब उस लड़की से उसके बारे में पूछता है तो वो लड़की उसे बताती है कि उसके पास भी एक ड्रैगन बॉल थी, लेकिन डीमन पिकोलो ने उससे वो ड्रैगन बॉल छीन लिया और अब वो किसी भी तरह अपना ड्रैगन बॉल हासिल करना चाहती है, जिस पर गोकू उस लड़की से पूछता है कि तुम मुझ तक कैसे पहुँची। इस पर वो लड़की गोकू को अपना एक एडवांस डिवाइस दिखाती है जो कि ड्रैगन बॉल का लोकेशन पता कर सकता था और उस डिवाइस की मदद से ही वो लड़की वहाँ तक पहुँची थी। गोकू उस लड़की को अपना ड्रैगन बॉल दिखाता और उसे बताता है कि मेरे अंकल ने मरने से पहले मुझे मास्टर रोशी से मिलने को कहा था। अब वो उस लड़की के साथ ही मास्टर रोशी को ढूँढने के लिए निकल पड़ता है। दरअसल मास्टर रोशी के पास भी एक ड्रैगन बॉल था, इसीलिए ट्रैकिंग डिवाइस की मदद से वो लोग जल्दी उन्हें ढूंढ भी लेते हैं। गोकू मास्टर रोशी से मिलकर उन्हें अपने अंकल के बारे में बताता है कि किस प्रकार उसके अंकल ने मरने से पहले उसे मास्टर रोशी से मिलने को कहा था। वो उन्हें ये भी बताता है कि अब डीमन पिकोलो वापस आ चुका है और पूरी दुनिया को खत्म करना चाहता है। उसकी बात सुनकर मास्टर रोशी परेशान हो जाते हैं और वो उसे बताते हैं कि हमें किसी भी तरह से।